हेलो स्टूडेंट्स, bhede aur bhediye इस कहानी का सारांश मैंने पॉइंट्स में एक्सप्लेन किया हुआ है। इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन का मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है। पहला पॉइंट है वन प्रदेश में प्रजातंत्र की स्थापना। वन प्रदेश मतलब जंगल, प्रजातंत्र डेमोक्रेसी, जंगल में डेमोक्रेसी बनने जा रही थी। यह कहानी वन प्रदेश में प्रजातंत्र की स्थापना के चारों ओर घूमती है। एक बार वन के पशुओं को ऐसा लगा कि वे सभ्यता के उस स्तर पहुंच गए हैं जहां उन्हें एक अच्छी शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए और इसके लिए प्रजातंत्र की स्थापना करनी चाहिए। एक बार जंगल के जानवरों को ऐसे लगा कि वो अब सिविलाइज्ड हुए हैं, सभ्यता मतलब सिविलाइजेशन, वो सिविलाइज्ड हुए हैं और उन्हें अब एक अच्छी शासन व्यवस्था चाहिए और अच्छी शासन व्यवस्था के लिए प्रजातंत्र की स्थापना करनी चाहिए। सेकेंड पॉइंट है पशु समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन की लहर। जैसे ही वन के जानवरों ने सोचा कि वन में या जंगल में डेमोक्रेसी लानी है तो उन्हें ऐसे लगा कि कुछ रेवोल्यूशनरी चेंजेस होने वाले हैं और इस बात से वो खुश हो गए। प्रजातंत्र की स्थापना की कल्पना से भेड़ों को लगा कि अब उनका डर दूर हो जाएगा। वे उनके प्रतिनिधियों से कानून बनवाएंगे कि कोई प्राणी किसी को न सताए न मारे। भेड़ मतलब शीप। भेड़ों ने सोचा कि जैसे ही डेमोक्रेसी आएगी तो वो अपने प्रतिनिधियों से, अपने रिप्रेजेंटेटिव से ऐसा कानून बनाएंगे, लॉ बनाएंगे। कैसा लॉ बनाएंगे कि कोई जानवर किसी और को सताएगा नहीं और मारेगा नहीं। भेड़ें ऐसा कानून इसलिए बनाना चाहती थी क्योंकि उस जंगल के भेड़िए भेड़ों को खाते थे। सब जिए और जीने दे का पालन करेंगे। उनका समाज शांति, बंधुत्व और सहयोग पर आधारित होगा। इस प्रकार पशु समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन की लहर दौड़ गई थी। भेड़ें जो स्वभाव से निहायती नेक, ईमानदार, कोमल, दयालु व निर्दोष थी, उनमें प्रजातंत्र की स्थापना से खुशी की लहर फैल गई थी। थर्ड पॉइंट है भेड़ियों की चिंता। भेड़िया मतलब उल्फ। वहीं दूसरी ओर भेड़िए प्रजातंत्र की स्थापना से चिंतित थे। उन्हें अपना संकट काल निकट आता नजर आ रहा था, क्योंकि भेड़ों की संख्या अधिक थी, वह बहुमत उन्हीं को प्राप्त होगा। और अगर भेड़ों ने कानून बना दिया कि कोई पशु किसी को न मारे तो हम खाएंगे क्या? इसी कारण चुनाव के पास आते आते भेड़ियों का दिल बैठता जा रहा था। भेड़िए क्यों चिंतित थे, क्यों परेशान थे? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि भेड़ों की तो मेजॉरिटी है, भेड़ों की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो उनका ही बहुमत आने वाला है। और अगर भेड़ों ने कानून बनाया कि कोई किसी और जानवर को नहीं खाएगा तो भेड़िए क्या खाएंगे? यही सोचकर भेड़िए परेशान हो गए थे।
नेक्स्ट पॉइंट है बूढ़े सियार की ध्यानमग्न अवस्था। सियार मतलब जैकल, ध्यानमग्न मतलब मेडिटेशन में रहना। तो बूढ़ा सियार ध्यानमग्न क्यों था और वो क्या सोच रहा था, चलिए देखते हैं। प्रजातंत्र की खबर से भेड़िए बड़े परेशान थे। उन्हें इससे बचने का कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। नई सरकार बनने की बात जानकर भी बूढ़ा सियार बात के जानने से अनजान बना रहा और फिर भेड़िए से उसकी चिंता का कारण जान लिया। बूढ़ा सियार जानता था कि भेड़िए क्यों परेशान है, क्यों चिंतित है, पर वो अनजान बना रहा और आखिरकार उसने भेड़िए से ही उसकी चिंता का, उसके परेशानी का रीज़न जान लिया। कारण जानने के बाद उसने भेड़िए को पहले सर्कस में भर्ती होने की सलाह दी, फिर अजायब घर चले जाने की सलाह दी और अंत में अजायब घर मतलब ज़ू, अंत में स्वयं ध्यानमग्न अवस्था में जाकर भेड़ियों को बहुमत में लाने की योजना बनाई। ऐसे समय में बूढ़े सियार ने जब उन्हें उम्मीद की किरण दिखाई कि वह कोई ना कोई योजना बनाकर भेड़ियों की मदद कर देगा, तो भेड़ियों ने बूढ़े सियार की बात मानने का निश्चय किया। बूढ़े सियार को जब पता चला कि भेड़िए क्यों चिंतित है, क्यों परेशान है, तो उसने सबसे पहले उन्हें सर्कस में भर्ती होने की सलाह दी और फिर उसके बाद अजायब घर मतलब जू में जाने की सलाह दी और फिर ध्यानमग्न हो गया। जब बूढ़े सियार ने भेड़ियों को उम्मीद दिलाई कि वह कोई ना कोई योजना बनाएगा और भेड़ियों की मदद करेगा, तो भेड़ियों ने बूढ़े सियार की बात मानने का निश्चय किया। नेक्स्ट पॉइंट, बूढ़े सियार की भेड़ियों को बहुमत में लाने की योजना। योजना मतलब प्लान। बूढ़े सियार ने भेड़ियों को मेजॉरिटी में जिताने के लिए क्या प्लान बनाए थे? अपनी योजना को सफल बनाने के लिए बूढ़े सियार ने तीन रंगे हुए सियारों को अपनी योजना में शामिल किया। बूढ़े सियार ने अपने साथियों को रंगने के बाद भेड़िए के रूप को भी बदला। भेड़िए को एक संत के रूप में बदल दिया। उसने भेड़ों के सामने उसे उनका हित चिंतक और शुभ चिंतक के रूप में पेश किया। हित चिंतक और शुभ चिंतक वेलविशर। भेड़ियों का रूप बदलने के बाद बूढ़े सियार ने उसे तीन बातें याद रखने की सलाह दी कि वह अपनी हिंसक आंखों को ऊपर न उठाए, हिंसक मतलब वायलेंट, हमेशा ज़मीन की ओर ही देखें और कुछ न बोलें। और सबसे ज़रूरी बात, सभा में बहुत सी भेड़ें आएंगी, गलती से उन पर हमला न कर बैठना। बूढ़े सियार ने और तीन सियार लिए और उन्हें अलग-अलग कलर में रंग दिया। उसके बाद उसने भेड़िए का भी रूप चेंज किया, उसे ऐसे बताया जैसे वह एक सेंट है। भेड़िए का रूप बदलने के बाद बूढ़े सियार ने उसे तीन बातें याद रखने की सलाह दी। वो तीन बातें कौन सी थी? तो अपनी हिंसक आंखें, अपनी वायलेंट आंखें ऊपर नहीं करनी है, उसे ज़मीन की तरफ ही देखना है। दूसरी, कुछ बोलना नहीं है। और तीसरी और सबसे ज़रूरी बात कि उस सभा में भेड़ें आएंगी तो उन पर हमला नहीं करना है। नेक्स्ट पॉइंट, रंगे हुए सियारों की भूमिका। अपनी योजना को सफल बनाने के लिए सियार ने तीन सियारों को क्रमशः पीले, नीले और हरे रंग में रंग दिया और भेड़ों के सामने उनका परिचय इस प्रकार दिया कि पीले रंग वाला सियार विद्वान, विचारक, कवि और लेखक है। नीले रंग वाले सियार को नेता और स्वर्ग का पत्रकार बताया गया और वहीं हरे रंग वाले सियार को धर्मगुरु का प्रतीक बताया गया। रंगे हुए सियारों ने बूढ़े सियार की योजना को सफल बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कपटी भेड़िए के प्रचार प्रसार की जिम्मेदारी रंगे हुए सियारों की ही थी। इन्हीं के बल पर भेड़िए को चुनाव लड़ना था। बूढ़े सियार ने तीन सियारों को पीले, नीले और हरे रंग में रंग दिया और उसने भेड़ों को बताया कि जो सियार पीले रंग में रंगा हुआ है वो विद्वान, विचारक, कवि और लेखक है, मतलब इंटेलेक्चुअल है, पोएट है, राइटर है। नीले रंग में जो रंगा हुआ है वो एक नेता, नेता मतलब पॉलिटिशियन और स्वर्ग का पत्रकार है। स्वर्ग का पत्रकार मतलब हेवन से आया हुआ जर्नलिस्ट है। और जो हरे रंग वाला सियार है वो धर्मगुरु का प्रतीक है। धर्मगुरु मतलब रिलीजियस हेड। नेक्स्ट पॉइंट, भेड़ों की सभा में भेड़ियों का हृदय परिवर्तन। भेड़ों की जो सभा थी उसमें भेड़िए, उनका हृदय परिवर्तन हुआ, उनका मन बदल गया। बूढ़े सियार ने एक संत के आने की खबर पूरे वन प्रदेश में फैला रखी थी, इसलिए उसको देखने के लिए भेड़ें बड़ी संख्या में सभा स्थल पर मौजूद थीं। बूढ़े सियार ने पहले ही पूरे जंगल में बात फैलाई थी कि एक संत आने वाले हैं और उस संत को देखने के लिए भेड़ें बहुत ज़्यादा संख्या में सभा स्थल पर आई हुई थी। मस्तक पर तिलक, गले में कंठी, मुख में घास के तिनके, अत्यंत गंभीरतापूर्वक सिर झुकाए भेड़िया महाराज रंगे हुए सियारों के बीच चलते हुए भेड़ों की सभा में पहुंचे। भेड़िया सेंट बनकर आया था, उसने अपने मस्तक पे तिलक लगाया था, उसके गले में माला थी, मुंह में घास भरी हुई थी और बिल्कुल सीरियस होकर वो भेड़ों की सभा में आया। जैसे ही भेड़ों ने देखा कि यह तो भेड़िया है तो वे भागने लगी, किंतु बूढ़े सियार ने भेड़ों का विश्वास जीतने के लिए भेड़ियों के हृदय परिवर्तन की बात भेड़ों की सभा में रखी। जैसे ही भेड़िया आया तो भेड़ों ने उसे देखा और वो भागने लगे, लेकिन बूढ़े सियार ने भेड़ों से कहा कि भेड़ियों का हृदय परिवर्तन हुआ है, उनका मन चेंज हुआ है। उसने कहा कि भेड़ियों का हृदय परिवर्तन हो गया है।
वे केवल घास ही खाते हैं। भेड़ों पर किए गए अत्याचारों से वे स्वयं लज्जित है। अत्याचार मतलब जुल्म करना, इनजस्टिस। तो बूढ़े सियार ने कहा कि भेड़ों पर जो भेड़ियों ने अब तक अत्याचार किया है, जुल्म किया है, उससे वो बहुत लज्जित है, उन्हें शर्म आ रही है। अब वे अपना तमाम जीवन भेड़ों की रक्षा व सुरक्षा में व्यतीत करना चाहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, बूढ़े सियार की चतुराई। बूढ़ा सियार अपने द्वारा बनाई गई योजना को बड़ी ही चतुराई से भोली भाली भेड़ों के सामने प्रस्तुत की। बूढ़ा सियार ने भरी सभा में भेड़ियों के गुण का बखान किया और तीन रंगे सियारों को सभा में प्रस्तुत कर उनकी विशेषताओं को भेड़ों के सामने रखा। बूढ़े सियार ने तीन रंगे हुए सियारों को सभा में लाया और उनकी विशेषताएं, उनके क्वालिटीज़ बताए और उनकी तारीफ की। बूढ़े सियार ने अपनी बुद्धिमत्ता का उपयोग करते हुए तीन रंगे हुए सियारों का उपयोग करके भेड़ियों के समर्थन में जनमत तैयार किया और इस तरह बूढ़े सियार ने बड़ी ही चालाकी से भोली भेड़ों को मूर्ख बना दिया। बूढ़े सियार ने अपने चतुराई का, अपने क्लेवरनेस का यूज़ किया और भोली भाली भेड़ों को बेवकूफ़ बनाया, मूर्ख बनाया। नेक्स्ट पॉइंट, बहुमत पाते ही भेड़ियों द्वारा बनाया गया पहला कानून। बहुमत मतलब मेजॉरिटी। जैसी ही भेड़ियों को मेजॉरिटी मिली, उन्होंने पहला कानून बनाया और वो कानून क्या था ये देखते हैं। भोली भाली भेड़ें बूढ़े सियार द्वारा बनाई गई योजना में फंस गई और उन्होंने अपना मत भेड़ियों को ही दे दिया। भेड़ों ने अपने हित की रक्षा के लिए भेड़ियों का चुनाव किया, किंतु हुआ इसके विपरीत। भोले भाले भेड़ों ने भेड़ियों को अपना वोट दिया और इलेक्शन हो गया। भेड़ों ने भेड़ियों को अपनी रक्षा के लिए, अपने सिक्योरिटी के लिए चुना था, पर चुनाव के बाद जो उन्होंने सोचा था उसके बिल्कुल अपोजिट हुआ, विपरीत हुआ। क्या हुआ तो चुनाव जीतने के बाद भेड़ियों ने पहला कानून यह बनाया कि रोज़ सुबह नाश्ते में उन्हें भेड़ का मुलायम बच्चा खाने को दिया जाए। दोपहर के भोजन में एक पूरी भेड़ तथा शाम को स्वास्थ्य के ख्याल से कम खाना चाहिए, इसलिए आधी भेड़ दी जाए। भेड़ियों ने चुनाव जीतने के बाद पहला कानून क्या बनाया? उन्होंने पहला कानून यह बनाया कि रोज़ सुबह नाश्ते में भेड़ियों को भेड़ का एक मुलायम बच्चा खाने दिया जाए। दोपहर के भोजन में मतलब लंच में उन्हें पूरी एक भेड़ दी जाए और शाम में उन्हें कम खाना चाहिए, इसलिए आधी भेड़ दी जाए।